नमस्कार, Kalpana's Fitness Shailii में आपका स्वागत है। मैं Kalpana Rathore, acupressure acupuncture therapist, diploma in alternative medicine. Acidity यह एक इतनी कॉमन समस्या हो गई है, हर व्यक्ति कहता है कि मुझे acidity लग रही है, सीने में जलन हो रही है। और यदि acidity बहुत अधिक बढ़ जाती है तो हमें सिर में भी भारीपन लगने लगता है, अपने आप में बेचैनी महसूस होती है। तो उस समय आप जो मैं यह घरेलू उपाय बता रही हूँ उसे यदि आप कर लेंगे, आप देखेंगे तुरंत कुछ ही मिनटों में ऐसे आपकी acidity गायब हो जाएगी। उपाय बहुत ही आसान है और अभी इस समय acidity की प्रॉब्लम इसीलिए बहुत अधिक बढ़ रही है क्योंकि हमारा खान पान, तला भुना, चटर पटर, टेस्ट के पीछे हम ऐसे भाग रहे हैं और उसके साथ ही साथ हमारे सोने उठने का रूटीन भी सारा बदल गया है। और acidity क्यों बढ़ती है? क्योंकि हमारे शरीर में भोजन को हजम करने के लिए या पचाने के लिए एक एसिड की मात्रा तैयार होती है और वह मात्रा एसिड की यदि बढ़ जाए तो हमें acidity की प्रॉब्लम हो जाती है। अब हम तो यह जानते हैं कि इसे acidity को कैसे इंस्टेंट तुरंत थोड़ी ही देर में चुटकियों में गायब कर लें। तो उसके लिए आपको एक ग्लास ठंडा दूध लेना है। ऐसा नहीं कि आपको गर्म दूध लेना है, ठंडा दूध लेना है। और यदि आप उसमें मीठा करना चाहते हैं तो आधी चम्मच आप मिश्री मिला सकते हैं और वह भी जो धागे वाली मिश्री होती है वह बहुत ही अच्छी होती है। तो आप उस दूध को, जो आपने एक ग्लास दूध लिया है, उसे एक ग्लास में से दूसरे ग्लास में, पहले ग्लास से दूसरे ग्लास में, ऐसे आपको 20 से 25 बार एक ग्लास में से दूसरे ग्लास में करना है। और फिर आप इस दूध को घूंट घूंट कर पी जाइए। जैसे ही पियेंगे आप देखेंगे 5 से 7 मिनट में ऐसा लगेगा कि आपके जो सीने में जलन हो रही थी, घबराहट हो रही थी, acidity के कारण बेचैनी हो रही थी, ऐसे गायब हो जाएगी। और फिर इस दूध पीने के बाद आपको एक चम्मच जीरा ले लेना है और जीरा कच्चा ही ले, उसे भूंजना नहीं है। और फिर उसे चबा चबा कर चबा चबा कर खाइए। और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें प्रतिदिन ही acidity की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को प्रतिदिन भोजन के बाद दोनों समय एक एक चम्मच जीरे को खूब चबा चबा कर खाना है। फिर देखेंगे परमानेंटली उनकी acidity ठीक हो जाएगी। और जब acidity बढ़ती है तो व्यक्ति को कितनी परेशानी होती है, जो वो तो वही जानता है जिन्हें acidity होती है। यह उपाय कर लीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे वीडियो आपको सबसे पहले, जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए लाभकारी हैं, प्राप्त हो सके। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।